हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका the sky computer channel में। मेरा नाम है देशराज। आज मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ जिसमें आप कंप्यूटर के फंडामेंटल के बारे में पूरी कंप्लीट डिटेल में सीखेंगे। तो चलिए आपको हम वीडियो में एक एक करके बताते हैं कि कंप्यूटर का फंडामेंटल होता क्या है और इस फंडामेंटल में क्या क्या चीज़ें आती हैं, और कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें आपको फंडामेंटल से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो भी आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी रेलवे की हो या फिर पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें भी आपको कंप्यूटर फंडामेंटल से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप ये वीडियो पूरा देखिए। इस वीडियो पूरा देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि कंप्यूटर में फंडामेंटल में होता क्या है और इसमें क्या क्या चीज़ें आपको सीखनी पड़ती हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और चलिए हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको दिखाते हैं सबसे पहले कंप्यूटर का फंडामेंटल क्या होता है। इसमें हम कंप्लीट डिस्कस हिंदी और इंग्लिश दोनों में करेंगे। इसमें आपको चाहे हिंदी में पढ़िए आप, चाहे इंग्लिश में पढ़िए, दोनों चीज़ें हम इसमें डिटेल में सीखेंगे। आगे यहाँ पे ये ADCA या कर रहे हैं या फिर आप CCC कर रहे हैं, दोनों के एग्ज़ाम के लिए बेटर है ये फंडामेंटल। दोनों में यही सीखना होता है। इसी सारे क्वेश्चंस आपके सामने आते हैं। और इसमें हम टेबल ऑफ कंटेंट में देखते हैं कि यहाँ पे आप सबसे पहले आपको फर्स्ट चैप्टर में आपको introduction, deep knowledge of input and output and process devices के बारे में बताया गया है। दूसरा है यहाँ पे generation knowledge of computer. Generation मतलब कि यहाँ पे जो कंप्यूटर के जनरेशन है, पीढ़ी कब से बनी, कब से चली, ये इसके बारे में डिस्कस करेंगे। हिस्ट्री नॉलेज ऑफ मतलब कि हिस्ट्री में knowledge of history of computer, यानी कि हिस्ट्री के बारे में जानेंगे, कंप्यूटर की हिस्ट्री, इतिहास कितना पुराना है और वहाँ पे कैसी कैसी कंपनियाँ, जो भी कंपनियों ने कैसे कैसे प्रोडक्ट बनाए थे और कंप्यूटर बनाए थे, कंप्यूटर खोज कैसी हुई, इसके बारे में हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं what is computer, computer क्या होता है। तो यहाँ पे कंप्यूटर देख सकते हैं आप, computer is an electronic machine, it accept data input from user, process it and give the desirable output. क्या है कंप्यूटर? एक विद्युत चलित यंत्र है जो प्रयोगकर्ता द्वारा डाटा को ग्रहण करता है, उस पर कार्य करता है और उसके बाद में स्वेच्छा से उत्तर देता है। तो यही होता है कंप्यूटर। क्या है, एक मशीन है जो कि डाटा को हमसे लेती है और उसको पे काम करती है, उसके बाद में हमको उसका आउटपुट देती है। बस इतना काम होता है कंप्यूटर का। अब बात कर लेते हैं डाटा की। What is data? Data क्या होता है? जैसे कि आप जानते हैं A B C D से लेकर Z तक के जितने भी वर्ड्स होते हैं, या फिर 1 से लेकर 0 तक 9 तक जितने भी वर्ड्स होते हैं, इन सब का स्वयं में कोई अर्थ नहीं होता है। जब इनको मिला करके एक डाटा तैयार किया जाता है, जैसे कि यहाँ पे A B C D में से हम वर्डों को लेते RAM लिख दिया तो एक हो गया यहाँ पे राम। अगर यहाँ पे RAJ लिख दिया तो यहाँ पे राज तैयार हो गया। ये एक डाटा होता है। अगर हम इसको A A करके A B C D अलग अलग लिखेंगे इसका कोई अर्थ नहीं होता है। अगर हम इसको मिलाकर लिखते हैं तो एक डाटा तैयार हो जाता है। आगे देखते हैं full form of computer. Full form of computer में सबसे पहले C है। C का मतलब होता है कॉमन। कॉमन मतलब होता है सामान्य, यानी कि किसी भी चीज़ को आप सामान्य, यानी कि ये कंप्यूटर ऐसा है जो कि हर चीज़ में आपको सामान्यता मिलता है, इसलिए उसको सामान्य कहा गया है। ऑपरेटिंग मतलब संचालन, ये किसी व्यक्ति के द्वारा चलाया जाता है तभी ये चलता है, यानी कि स्वयं कार्य नहीं करता है।
आगे है लगातार, ये पार्टिकुलरली लगातार काम करता रहता है, यानी कि बिना काम किए हुए ये आप 1 घंटे 2 घंटे काम करोगे थक जाओगे, लेकिन ये लगातार काम करता रहता है, ये थकता नहीं है। आगे है यूज्ड फॉर, उपयोग के लिए बनाया गया है। इन उपयोग के लिए यहाँ पे नीचे लिखा है टेक्निकल, यानी कि यांत्रिक कार्यों के लिए इसकी खोज की गई है, और एजुकेशन मतलब शैक्षिक क्षेत्र के लिए, और यहाँ पे रिसर्च के लिए इसकी खोज की गई। इन सबको मिला करके ये हुआ कंप्यूटर। तो ये हुआ कंप्यूटर। और कंप्यूटर का हिंदी वर्ड में जो हिंदी में अर्थ निकलता है वो होता है संगणक, यानी कि कंप्यूटर को हिंदी में हम संगणक के नाम से जानते हैं। फिर आता है फीचर ऑफ computer, कंप्यूटर की विशेषताएं या फिर गुण। सबसे पहला है स्पीड, स्पीड ऑफ कंप्यूटर, यानी कि कंप्यूटर की जो क्लॉक स्पीड होती है वो यूजुअली हम मेजर करते हैं किसमें, यानी कि नापते हैं मेगा हर्ट्ज और गीगा हर्ट्ज में, यानी कि स्पीड जो होती है इसकी मेगा हर्ट्ज और गीगा हर्ट्ज में नापी जाती है। कंप्यूटर की स्पीड कितनी होती है। सबसे दूसरी बात यहाँ पे एक्यूरेसी होती है। एक्यूरेसी मतलब होता है परिशुद्धता, यानी कि सटीकता। कंप्यूटर कभी कोई हमें गलत सूचना नहीं देता है। जब हमें इसमें गलत हम अशुद्धियाँ डालेंगे, यानी कि कोई गलत हम उसमें इनपुट देंगे, तो अभी हमें को वहाँ पे इनपुट गलत मिलेगा, आउटपुट उसका। लेकिन अगर हम इसमें सही इनपुट देते हैं तो हमें कभी ये गलत सूचना नहीं देगा। यानी कि अगर हम इसमें 2 + 2 हम ऐड करते हैं तो कभी ये हमको 5 नहीं बताएगा, ये हमको 4 ही बताएगा। तो यानी कि हमें जो भी होता है यहाँ पे उसको हम सटीकता से जब उसको हम इनपुट देंगे तो उसी के आधार पे हमको वो आउटपुट देता है। दूसरा है यहाँ पे स्टोरेज एंड कैपेसिटी, यानी कि कंप्यूटर क्या होता है, इसमें हम बहुत बड़ा डाटा का भंडारण कर सकते हैं जिसे हम भविष्य में यूज करते हैं। जैसे कि देखते हैं आप पेन ड्राइव में या फिर आप हार्ड डिस्क में कभी भी आप कहीं भी चीज़ को स्टोर करके रख देंगे तो उसको हम भविष्य में कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि वो डाटा हमारा कभी ख़राब नहीं होता है कंप्यूटर में। अगला है डिलीजेंस, यानी कि परिश्रम। कंप्यूटर क्या होता है, 24 घंटे लगातार काम करता रहता है। जैसे कि ATM machine होगी और बहुत सारी मशीनें हो गई जो कि 24 घंटे लगातार काम करती रहती हैं, कभी थकान महसूस नहीं करती हैं। और ये एक ही गति और शुद्धता के साथ काम करते हैं। कभी ऐसा नहीं होता है कि कभी आप थक जाएं तो दूसरा काम स्टार्ट कर दें, ऐसा कुछ नहीं होता है। कंप्यूटर एक ही गति से और एक शुद्धता के साथ 24 घंटे लगातार काम कर सकता है। फिर यहाँ पे वर्सेटैलिटी मतलब होता है बहुमुखी प्रतिभा। ये होता है कंप्यूटर जो होता है चारों तरफ आपको हर जगह मिलेगा। जैसे कि इसका उपयोग हम ज़्यादातर बैंक में कर सकते हैं, अस्पताल में करते हैं, रेलवे स्टेशन में करते हैं, होटल में, स्कूल में, दुकान, घर आदि हर जगह इसका उपयोग होता है। इसलिए उसको वर्सेटाइल मतलब कि ये चारों तरफ फैला हुआ है, चौतरफा विकास हो रहा है इसका, इसीलिए इसको वर्सेटाइल कहा गया है। अगला है पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर। यहाँ पे सबसे पहला चैप्टर स्टार्ट हो गया है। अब हमारा इसमें फंडामेंटल्स में जो डिटेल्स हैं, सबसे पहला है इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट। यहाँ पे तीन भागों में इसको बांट दिया गया है। इनपुट डिवाइसेस वो होते हैं जो कंप्यूटर में हमारे द्वारा डाटा को भेजते हैं। जैसे लिखा हुआ है, those device which are used to give instruction to the computer are called input device. ऐसे डिवाइस जिनका उपयोग हम कंप्यूटर में डाटा को भेजने के लिए करते हैं, यानी निर्देश को पहुंचाने के लिए करते हैं, वो हमारे इनपुट डिवाइस करते हैं। जैसे कि कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, web camera, touch screen, scanner, microphone, joysticks, track balls, light pen, ETC, ये सारे क्या होते हैं, हमारे Input devices होते हैं, Input device की कैटेगरी में आते हैं। दूसरा है Process device. Process device क्या होता है, when computer receive data from input devices then the process device start work on it. यानी कि जब कंप्यूटर होता है, यानी कि कंप्यूटर को हम निर्देश देते हैं तो वो डाटा को रिसीव करके उस पर काम करना स्टार्ट कर देता है। मेन प्रोसेस डिवाइस CPU, यानी कि वो CPU होता है जो कि डाटा को हमारे डाटा को उसको आउटपुट में कन्वर्ट कर देता है। तो यहाँ पे there are three parts of CPU, यानी कि CPU के तीन पार्ट्स होते हैं। पहला है ALU यानी कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, CU मतलब कंट्रोल यूनिट और MU का मतलब होता है मेमोरी यूनिट। तो यहाँ पे देख सकते हैं। अगला है Output device. Output devices वो होते हैं जो कि हमारे डाटा को, मतलब जो डाटा को हम इनपुट में देते हैं उसका आउटपुट वो हमें देते हैं। Which device which to give to output to user are called output device. ऐसे डिवाइस जो यूजर को उत्तर देते हैं, यानी कि उसका उत्तर प्रदान करते हैं, वो हमारे Output device कहलाते हैं। These output में be pictures, text, audio और वीडियो, यानी कि ये आउटपुट जो हैं पिक्चर में हो सकते हैं, शब्दों में हो सकते हैं, ऑडियो में हो सकते हैं और वीडियो में भी हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे तीन डिवाइसेस हैं, मॉनिटर है, प्रिंटर है और स्पीकर। ये हमारे तीन क्या होते हैं, Output device की कैटेगरी में आते हैं। सबसे पहले आप Input device का हम डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं। पहला है कीबोर्ड। कीबोर्ड को हम यहाँ पे देखते हैं, कीबोर्ड ऐसे होता है जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो कीबोर्ड जो होता है, कीबोर्ड में बेसिकली हम जो नॉर्मल कीबोर्ड होता है उसमें 104 से 108 कीज होती हैं। नॉर्मल कीबोर्ड में 104 से लेकर 108 बटन तक आपको नॉर्मल कीबोर्ड में देखने को मिल जाएगा। और दूसरे एक मल्टीमीडिया कीबोर्ड होते हैं जिसमें कि आपका 108 से 124 बटन तक होता है, यानी कि वो मल्टीमीडिया कीबोर्ड्स होते हैं उसमें कुछ चीज़ें और इंक्रीज करके बढ़ा दी जाती हैं, उसे ही मल्टीमीडिया कीबोर्ड कहा जाता है। तो कीबोर्ड जो होता है बेसिकली फॉर टाइपिंग के लिए किया जाता है और Input device में इनपुट करने के लिए किया जाता है। अब यहाँ पे आता है कीबोर्ड के कुछ पार्ट्स हैं, देखो लिखा हुआ है कीबोर्ड को चार भागों में बांटा गया है। सबसे पहला है A to Z और A to Z, मतलब कि स्मॉल और कैपिटल के जितने भी A to Z से लेटर होते हैं उनको हम करेक्टर कीज के अंतर्गत बांटते हैं। दूसरा है न्यूमेरिक कीपैड, जो 0 से लेकर 9 तक और प्लस माइनस इंटू स्टार और वो डिवाइडेशन, ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो हमारी आती हैं न्यूमेरिक कीपैड के अंतर्गत। अगला होता है फंक्शन कीज। फंक्शन कीज में F1 से लेकर के F12 तक के सारे बटन्स आते हैं। इनका कार्य अलग अलग सिस्टम में अलग अलग चीज़ों के लिए किया जाता है। स्पेशल कीज वो कीज होती हैं जो दूसरे बटनों के साथ में काम की जाती हैं या फिर स्पेशल उसी काम के लिए बनाई गई हैं जिस काम के लिए उनको किया जाता है। जैसे शिफ्ट है तो शिफ्ट क्या होता है, किसी शब्द को आप बड़ा करना चाहते हैं तो शिफ्ट के साथ जब पहला अक्षर दबाएंगे तो वो कैपिटल लेटर में या फिर बड़े लेटर में आ जाएगा। आल्ट होता है और स्पेस है, स्पेस करने के लिए होता है। कंट्रोल है, ETC और इंटर भी होता है जो कि इसमें नहीं मेंशन किया गया है। इंटर का काम भी वो स्पेशल कीज के अंतर्गत ही आता है क्योंकि उसका काम है आपके जो डिटेल्स हैं उसको ब्रेक करना, यानी कि लाइन को ब्रेक करना, प्लस आपके जो टास्क हैं उसको ओपन करना। तो यहाँ पे कुछ कीबोर्ड्स के जो बेसिकली बटन होते हैं उनके नाम दिए गए हैं, उनके डिटेल, जैसे कि ESC buttons आप लोग जानते होंगे। ESC button में होता है एस्केप बटन, इसको बोला जाता है। अगला है यहाँ पे टाइटल बटन होता है जो उसके जस्ट नीचे होता है एस्केप बटन के। एक्सक्लेमेटरी कीज हैं, यहाँ पे आपका जो संबोधन का निशान होता है जिसको एक्सक्लेमेटरी की बोलते हैं वो ऐसी होती है। एट the rate, जहाँ पे जो आप ईमेल लिखते हैं तो उसमें एट और एट the rate का यूज किया जाता है। हैज होता है, यहाँ पे डॉलर का निशान है, ये है परसेंटेज यानी कि परसेंटेज जिसको बोला जाता है। एक्सपेंड होता है यानी कि आपको कोई चीज़ घात लगानी है आपको, जैसे कि पावर जिसको बोलते हैं, 3 की पावर 5 ऐसे कुछ लिखना है तो एक्सपेंड का आप यूज करते हैं। एंड है, अगला है स्टार और स्ट्राइक इनटू, यानी कि स्टार भी बोला जाता है इसको, एज स्ट्राइक भी बोला जाता है और इनटू यानी गुणे के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। स्मॉल ओपन ब्रैकेट है और स्मॉल क्लोज ब्रैकेट है। अंडर स्कोर होता है और माइनस, इन दोनों में अंतर सिर्फ इतना होता है कि आपको जब भी मतलब कि ये कोई कहीं पे क्या होता है कुछ स्पेशल करेक्टर अलाउड नहीं होते हैं, जहाँ पे आप स्पेस अलाउड नहीं होता है तो वहाँ पे आपको दोनों चीज़ों के बीच स्पेस अलाउड नहीं है और प्लस स्पेस करना भी है तो आप उसका अंडर स्कोर का यूज करते हैं। माइनस होता है, माइनस तो पता ही है आपको, प्लस प्लस हो गया, इक्वल टू यानी कि बराबर को यहाँ पे इक्वल टू होता है, प्लस बैक स्लैश यानी कि ये जो होता है स्ट्राइक और ये बैक स्लैश, बैक स्लैश उसका उल्टा होता है। पाइप है यानी कि आपको कहीं पे लंबी लाइन खींचनी है तो पाइप का यूज़ करेंगे। टैब है और कैप्स लॉक है। ये सारे बटन्स जो होते हैं ये कीबोर्ड में बेसिकली देखने को मिलते हैं। माउस है, माउस को यहाँ पे Input device कहा गया है। माउस में दो बटन्स होते हैं, एक लेफ्ट बटन होता है, एक राइट बटन होता है। बेसिकली इसका काम लेफ्ट बटन का हमें होता है, जैसे कि कोई टास्क को आपको ओपन करना है तो आप डबल क्लिक करेंगे लेफ्ट बटन को तो वहाँ पे टास्क ओपन हो जाएगा। अगर किसी ऑप्शन को आपको डिलीट करना है या फिर उसके बारे में और भी डिटेल्स ऑप्शन जानने हैं तो आप वहाँ पे राइट बटन का यूज करेंगे। और तीसरा जो होता है इसमें व्हील होती है। व्हील का काम क्या होता है, स्क्रॉल करना, यानी कि आपके सामने बहुत सारी फाइलें रखी हुई हैं उनको आप स्क्रॉल करना चाहते हैं तो स्मूथली उनको स्क्रॉल कर सकते हैं इसकी मदद से। अगला है स्कैनर। स्कैनर भी एक Input device होता है। इसमें स्कैनर में क्या होता है कि कोई फ़ोटो होती है या वीडियो होती है, सॉरी फ़ोटो होती है या टेक्स्ट होता है कोई कॉपी या वगैरह की, तो उसको क्या होता है स्कैन करके वो कंप्यूटर के अंदर ले जाता है। यानी कि आपने फ़ोटो रख दिया उसके ऊपर या फिर आपने कोई टेक्स्ट रखा है उसको आप कंप्यूटर के अंदर ले जाना चाहते हो तो वो स्कैन करके कंप्यूटर के अंदर ले जाता है। ये डायरेक्टली आपके CPU से कनेक्ट होता है, जो कि आपके कोई भी डिटेल्स होती हैं उनको स्कैन करके कंप्यूटर के अंदर ले जाता है। कोई मैटर हो गया। अगला है वेब कैमरा।
वेब कैमरा क्या होता है, ये एक नॉर्मल कैमरे की तरह होता है, लगभग जो भी आप देखते होंगे कंप्यूटर में ऊपर लगा होता है। लैपटॉप में भी कैमरा दिया होता है, जिसमें कैमरा नहीं होता उसमें आप एक्सटर्नल कैमरा लगा सकते हैं। तो ये नॉर्मल कैमरे की तरह होता है, ये भी एक Input device होता है, लेकिन इसका काम क्या होता है, बेसिकली फ़ोटो खींचना या फिर आप वीडियो कॉलिंग, जब आप नेट से कनेक्ट हो जाएंगे तो आप वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं एक दूसरे से। प्लस बहुत सारे जो भी होते हैं कुछ सिस्टम्स जैसे ATM में वगैरह में लगे होते हैं वेब कैमरे, जो कि ऑटोमेटिक चलते रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें में वेब कैमरा भी एक Input device होता है जो कि कंप्यूटर का ही पार्ट होता है। Input device में अगला आता है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन क्या होता है, ये आवाज़ को रिकॉर्ड करता है, चाहे वो छोटा माइक हो या फिर बड़ा माइक हो, सारे माइक्रोफोन जो है माइक की कैटेगरी में आते हैं, जो कि Input device होते हैं, जिसको आवाज़ को रिकॉर्ड कर लेंगे, जिसे हम बाद में कभी सुन सकते हैं। बहुत सारी कंपनियां हैं, कॉलेज हैं जहां पे माइक्रोफोन का यूज किया जाता है। अगला है यहाँ पे Process device. Process device क्या होता है, CPU। CPU के अंदर बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, आप जैसे कि पिक्चर में देख सकते हैं, मदरबोर्ड है, यहाँ पे ये मदरबोर्ड कहलाता है, ये आपका पूरा जो कैबिनेट हो गया, ये आपकी हार्ड डिस्क हो गई यहाँ पे, और ये हो गया आपका फ़ैन जिसको CPU के ऊपर फ़ैन लगता है, ये आपका हार्ड ड्राइव हो गया, और ये आपकी रैम हो गई, ये आपका प्रोसेसर हो गया, ये हो गया SMPS यानी कि पावर सप्लाई, ये आपका सिस्टम फ़ैन हो गया जो बाहर से लगता है आपकी जो कूलिंग को बरकरार करने के लिए, फ्लॉपी डिस्क हो गया। इतनी सारी चीज़ों को मिला करके ही आपका CPU ready होता है। तो यहाँ पे CPU को हम बात करते हैं, CPU का फुल फॉर्म क्या होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये ध्यान रखिए, कई कई बार क्वेश्चन में वगैरह पूछा जाता है। इसका ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, ये कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है। All components directly connected to CPU, यानी कि जितने भी कंपोनेंट्स पुर्जे होते हैं वो डायरेक्टली CPU से कनेक्ट होते हैं। अगला यहाँ पे Process device है। Process device जो होता है उसके तीन पार्ट्स में विभाजित किया जाता है, इन तीन पार्ट होते हैं। <coughs> Process device का ही CPU उसको बोलते हैं। CPU में ही तीन पार्ट्स में बनाया जाता है। प्रोसेस जो हमारा कार्य होता है वो तीन क्षेत्रों से होकर गुजरता है, उसी को हम तीन डिवाइस में बांटते हैं। सबसे पहला ALU है, फिर CU है, MU है। ALU का मतलब होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, जैसे यहाँ देख सकते हैं ALU stand for arithmetic logic unit. ALU जो होता है कंप्यूटर में बेसिकली जो चीज़ें होती हैं, जैसे कि कोई भी आप अंकगणितीय तर्क देना हो या फिर संचालित करना हो, तो वो जो गणितीय गणनाएँ होती हैं या फिर तार्किक गणनाएँ होती हैं, वो सारा जो डिटेल्स को उसको हैंडल करता है वो ALU करता है। ALU में सारे अंक, शब्द, चिन्ह जो होते हैं निहित होते हैं, उन्हीं में से वो गणना करके आपको आउटपुट देता है। तो यहाँ पे ये अर्थमेटिक का काम और सॉरी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट का काम यही होता है कि आपकी जितनी भी गणनाएँ हैं उनको ये आसानी से कर देता है। अगला है CU। CU का मतलब होता है कंट्रोल यूनिट, यानी कि जब यूजर यानी कि प्रयोगकर्ता किसी को आउटपुट यानी कि कंप्यूटर को जो इनपुट देता है, इनपुट प्रदान करता है, तो वो इनपुट किसके पास जाना चाहिए और किसको ये किसके लिए बनाया गया है, किस ऐप में ये जाना चाहिए, किस हार्डवेयर को लिए बनाया गया है, तो वो डिसाइड करता है सीयू। यानी कि सीयू का मतलब होता है कंटिन्यूड। ये सूचनाओं को कंट्रोल करता है किसके पास किसको भेजना है, और वो जैसे कि आपने कुछ 2 + 2 या कुछ भी लिखा तो वो जाएगा आपका ALU में, तो यानी कि सीयू समझ जाएगा कि ये ALU का मैटर है तो ALU के पास भेज देगा। ALU उसको अपने हिसाब से फिर गणना करके फिर से आपको CU को देगा, CU जाके वापस आपको आउटपुट में शो कर देगा। यानी कि ये हमारा जो होता है बीच में कंट्रोल करने का सारा काम CU करता है। अगला होता है MU। MU क्या होता है, ये डाटा को स्टोर करने का काम करता है और डाटा को चलाने का काम करता है। जैसे कि आपको कोई भी डाटा है उसको सेव करना है तो आप यहाँ से MU में ही सेव करेंगे। MU का मतलब होता है मेमोरी यूनिट, यानी कि आपका मेमोरी में कोई भी चीज़ सेव करना है। इंटरनल मेमोरी हो सकती है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं मेन मेमोरी लिखा हुआ है, प्राइमरी लिखा हुआ है या फिर इंटरनल मेमोरी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जो मेन मेमोरी का होता है, बेसिकली मेन मेमोरी का कार्य ये होता है कि आपका जो रैम होता है उसको हम मेन मेमोरी बोलते हैं। प्राइमरी मेमोरी होती है जो हमारी जैसे कि रोम होती है, और इंटरनल मेमोरी भी रोम की कैटेगरी में ही आती है। तो यहाँ पे ये मेमोरी जो होती हैं वो बेसिकली दो प्रकार की होती हैं, एक रैम होता है, एक रोम होता है। रैम का काम क्या होता है, रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और रोम का होता है रीड ओनली मेमोरी। आगे देखते हैं, यहाँ पे देखो MU का लिखा हुआ डिटेल्स, यहाँ पे रीड ओनली मेमोरी लिखा हुआ सबसे पहले, इसको हम बोलते हैं read only memory. ROM is the part of memory units, यानी कि रोम क्या है, मेमोरी यूनिट का एक पार्ट है, यानी कि हिस्सा है। This is a read only memory, ये एक रीड ओनली मतलब इसको हम केवल पढ़ सकते हैं। It can not be use to written, यानी कि ये जो है रिटर्न के लिए जो लिखने के बाद दोबारा से हम इसको रीयूज नहीं कर सकते। ROM is used the situations where the data most held permanently, यानी कि रोम जो होता है किसमें आप कुछ भी रख देंगे तो ये सिचुएशन मतलब हैंडल करके इसको रख लेता है। यानी कि आपने किसी CD में कोई डाटा सेव कर दिया तो जब तक वो CD ख़त्म हो जाएगी लेकिन वो डाटा नहीं जाएगा, CD में जो डाटा रखा गया CD के साथ ही ख़त्म होगा, यानी कि उसको आप डिलीट इरेज नहीं कर सकते हैं। अगला यहाँ पे रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। रैंडम एक्सेस मेमोरी यानी कि रैम होती है जो कि आपका प्रोग्राम लोड होते ही, जिससे आपका सिस्टम ऑन होता है, सारे जो प्रोग्राम्स होते हैं वो रैम में लोड हो जाते हैं और वहीं से काम करना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन आप जैसे कि बेसिकली आप नोट पैड पे या फिर कहीं पे कुछ काम कर रहे हैं, अचानक लाइट चली गई या फिर आप अचानक आप फाइल को कट कर दिया या फिर फाइल बंद हो गई, तो वहाँ पे जो डाटा होता है आपका लॉस हो जाता है, यानी कि वो दोबारा से वापस नहीं आएगा। तो यहाँ पे रैम क्या होती है, वो टेम्परेरी होती है, और रोम जो होती है वो अपनी परमानेंट मेमोरी होती है। तो ये दोनों चीज़ें यहाँ पे इसको प्राइमरी और इसको <clears throat> secondary memory बोला जाता है। तो हमारी जो रैम होती है वो प्राइमरी होती है और रोम जो होती है वो हमारी सेकेंडरी मेमोरी कहलाती है।
आगे देखते हैं output device. Output device, those device which are used to get instruction result computer are called output device. ऐसे डिवाइस जो कि हमें कंप्यूटर से निर्देश परिणाम प्राप्त करके देते हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं, Output device कहलाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं Output device कौन कौन से हैं। सबसे पहला है Output device मॉनिटर है। मॉनिटर में देखो इनको, monitor is a machine that show information और picture on screen like a television. यानी कि मॉनिटर एक मशीन है जो कि हमें एक टेलीविज़न है, टीवी की तरह हमें जो भी इंफॉर्मेशन सूचनाएं होती हैं वो बड़ी सी स्क्रीन पे दिखाता है। तो a screen that show information from computer, this is also known as video, यानी कि इसको हम वीडियो यानी कि विजिबल डिस्प्ले यूनिट के नाम से भी जानते हैं। इसका दूसरा नाम क्या है आपका, विजिबल डिस्प्ले यूनिट यानी कि वीडियो। <clears throat> तो मॉनिटर क्या है, एक मशीन है जो कि इसका दूसरा नाम क्या है, विजिबल डिस्प्ले यूनिट। यहाँ पे CRT monitor और LCD monitor, monitor जो होते हैं वो दो बेसिकली यहाँ पे दो प्रकार के दिए गए हैं। यहाँ पे CRT monitor हो गया, इसको हम कैथोड रे ट्यूब बोलते हैं, और LCD यानी कि लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, यहाँ पे LCD इसको बोला जाता है। फिर आता है प्रिंटर। प्रिंटर क्या है, एक प्रिंटर भी एक Output device है जो कि यानी कि जिसको सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में परिवर्तित करता है। जैसे कि आप कोई सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हैं और जो है वो सॉफ्टवेयर पे जो फाइल बना रहे हैं, तो जितने समय आप उसको सेव करके रखते हैं वो सॉफ्ट कॉपी में ही होता है जब तक आप उसको प्रिंट ना करें। जब आप उसको प्रिंट आउट निकाल लेते हैं तो हार्ड कॉपी में हो जाता है। तो ये बेसिकली हर जगह पे यूज होता है, तो प्रिंटर लगभग सबको पता ही होगा। फिर डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या होता है कि बेसिकली बैंक वगैरह में यूज होता है। जैसे कि बैंक में पासबुक प्रिंट कराने जाओ तो उसमें डॉट डॉट टाइप का आता है, तो उसको हम उसी के माध्यम से प्रिंट आउट पहले निकलता था। पहले ही इसका ज़्यादा यूज होता था, लेकिन अब इसका यूज बहुत कम कर दिया गया। In this printer use as a pin strike ribbon, इसमें एक रिबन टाइप की प्रयोग की जाती है। It's cost low, ये बहुत सस्ता प्रिंटर है और यहाँ पे जो होता है लो क्वालिटी का प्रिंट निकालता है, ज़्यादा अच्छी खासी क्वालिटी नहीं होती है इसकी। अगला है इंकजेट प्रिंटर। इंकजेट प्रिंटर होता है, this is a printer use small compact device. इसमें क्या होता है, एक छोटा सा कार्ट्रिज लगा होता है जो कि कार्ट्रिज के माध्यम से आपका प्रिंट आउट जो होता है बहुत अच्छी क्वालिटी का निकलता है। उसी कार्ट्रिज के माध्यम से जो है इसमें इंक जो होती है वो डायरेक्टली पेपर पे फ्लो होती है और फ्लो होने के बाद वो आपका अच्छा खासी छाप छोड़ती है। तो यही होता है प्रिंटर जो मतलब इसमें डॉट डॉट वाला कोई सिस्टम नहीं है, ये पूरी तरीके से स्मूथली प्रिंट करता है। तो इसको हम इंकजेट प्रिंटर बेसिकली सब लोग इसी का यूज करते हैं अभी। लेज़र प्रिंटर होता है। लेज़र प्रिंटर जो होता है बहुत हाई क्वालिटी का प्रिंट आउट निकालता है, तो इसको मोस्ट बहुत कॉस्टली होता है, इसलिए बहुत सारे कम लोग इसको कम खरीदते हैं। और यहाँ पे ये कॉस्टली होता है, बड़ी बड़ी कंपनियाँ इसको यूज करती हैं फास्ट काम के लिए। फिर आता है laser printer. Laser printer sorry यहाँ पे लेज़र प्रिंटर हो गया है, ये नहीं होना चाहिए था। और यहाँ पे स्टोरेज डिवाइस है, तो स्टोरेज डिवाइस तो यहाँ पे शो कर रहा है। फ्लॉपी डिस्क है स्टोरेज डिवाइस में। Those device which are use to store data are called storage device, यानी कि ऐसे जो हैं those device which are use to store data, यानी कि जो भी डिवाइसेस होते हैं डाटा को स्टोर करने के लिए बनाए जाते हैं उनको स्टोरेज डिवाइस कहा जाता है। Some famous storage device are as follow, कुछ जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मेमोरी कार्ड रीडर है, USB flash drive है, मीडिया डिवाइसेस है यानी कि जो ऑडियो वगैरह सेव करके शो करते हैं सुनते हैं लोग। एक्सटर्नल ऑप्टिकल ड्राइव्स यानी कि इसमें आप कैसेट वगैरह लगा सकते हैं। दूसरा जिप ड्राइव होती हैं, ये भी आप डाटा इसमें रख सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप फ्लॉपी होती है, CD होती है, DVD होती है, ब्लू रे डिस्क होती है, पेन ड्राइव है, मेमोरी कार्ड है, हार्ड डिस्क है इत्यादि। ये सारे क्या होते हैं आपके स्टोरेज डिवाइस होते हैं। अब बात करते हैं हम History of computer की। तो कंप्यूटर का इतिहास जो है बहुत पुराना है। पहले लोग क्या करते थे, कंप्यूटर को जो है नहीं पता था कंप्यूटर क्या था कैसे था। तो यहाँ पे जो गणना करने के लिए लोग कंकड़ पत्थर और हड्डियाँ और लकड़ियों का सहारा लेते थे और उंगलियों के सहारे से गिनती करते थे। उन्हीं को जो है कंप्यूटर पहले नहीं मालूम था, उनको नहीं पता था। उसके बाद में धीरे धीरे करके ही कंप्यूटर की अस्तित्व में आया था। तो लोग गणना करने के लिए पहले कंकड़ का, हड्डियों का और लकड़ियों का सहारा लेते थे। फिर आगे है सबसे पहला जो कंप्यूटर बना वो था अबेकस। अबेकस दुनिया का सबसे पहला कंप्यूटर है। मैकेनिकल कैलकुलेटिंग डिवाइस कहा गया था। इसे एडिशन और सब्ट्रैक्शन को आसानी से तेज़ी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। यानी कि इसमें सिर्फ आप सबट्रैक्ट यानी कि जोड़ सकते थे और घटा सकते थे, यानी कि जोड़ और घटाना, प्लस और माइनस ही कर सकते थे इसके माध्यम से, अबेकस के माध्यम से। 10वीं शताब्दी में ये आया था और जो है 12वीं शताब्दी में से चीन ने यानी कि बनाया था अच्छे से, और जापान ने और भी अच्छा इसको डेवलप कर दिया था बाद में। अबेकस लकड़ी के फ्रेम से बना होता है जिसमें राड लगे होते हैं। इसमें गोलाकार मोती स्लाइड करते हैं। या हेवन और अर्थ नामक दो भागों में विभाजित होता है। हेवन ऊपर का भाग होता है और अर्थ नीचे का भाग होता है। हेवन यानी कि ये आपका हेवन होता है ये, और ये जो नीचे वाला होता है इसको अर्थ कहा जाता है। यानी कि दो भागों में इसको बांटा गया है, हेवन में और अर्थ में। अगला है नेपियर बोन्स। नेपियर बोन्स 16वीं शताब्दी के मध्य तक विभिन्न महाद्वीपों के मार्गों, लेखन, आदि सटीक गणनाओं के अवस्था के लिए कई सारी चीज़ों को खोजा गया। यानी कि नेपियर बोन्स जो थे वो हड्डियों से बने हुए थे, कुछ डिवाइसेस थे जिसमें गणना करने के लिए उपयोग किया जाता था। यानी कि ये केवल क्या करता था कि जहाँ पे बार बार चीज़ों को कैलकुलेट करना होता था तो वहाँ पे ये जो है, या फिर एक साल का आपको कैलेंडर बनाना था तो इसके माध्यम से आप एक साल का पूरा कैलेंडर बना सकते थे। तो ये था आपका नेपियर बोन्स। दूसरा था पास्कलाइन। पास्कलाइन जो था वो आया था, ब्लेज़ पास्कल ने बनाया था इसको। यह एक पहला कैलकुलेटर या एंडिंग मशीन था जिसमें वास्तव में उपयोग करने के लिए कितनी भी क्वांटिटी बना सकते हैं। यानी कि जो पिछले डिवाइसेस थे उनको बनाना आसान नहीं था, यानी कि बहुत सी चीज़ों से मान लो नेपियर बोन्स बनाया जाता तो बहुत सारे हड्डियों की ज़रूरत पड़ती, तो हड्डियाँ कहाँ मिलती उतनी ज़्यादा। तो यहाँ पास्कलाइन जो था वो ऐसा डिवाइस बना था जिसको हम कई प्रतियाँ जो है बना सकते थे और इसको कई क्वांटिटी में अलग अलग देशों में बेच भी सकते थे।
पास्कलाइन को फ्रांसीसी मैथमेटिक्स फिलोसोफर ब्लेज पास्कल ने 1642 ईस्वी में और 1642 और 1644 के बीच बनाया था। यह मशीन केवल एडिशन और सब्ट्रैक्शन कर सकती थी, यानी कि इसका भी काम क्या था, जोड़ना और घटाना, यानी कि ये भी केवल प्लस और माइनस ही करती थी, बाकी तीसरा काम कोई नहीं था। आगे है जेकार्ड्स लूम। जेकार्ड्स लूम जो था वो जोसेफ जेकार्ड ने बनाया था। By the this loom was developed by Joseph Jacquard. By the help of this loom scientist found binary number, यानी कि इसके माध्यम से वैज्ञानिकों ने बाइनरी नंबर की खोज की थी। और यहाँ पर जेकार्ड्स लूम जो था वो क्या करता था, अलग अलग रंगों के धागों को पैटर्न में ट्यून करने का काम करता था, यानी कि ये जो था वो अलग अलग रंगों के धागों को पैटर्न में ट्यून करने के लिए उपयोग किया जाता था, यानी कि इसके माध्यम से कपड़े बनाना आसान हो गया था। और वो जो था यानी कि रंग विहीन जो कलर थे उनको विहीन में बदला गया था इसके माध्यम से। तो ये था जेकार्ड्स लूम। फिर आता है the difference engine, यानी कि चार्ल्स बेबेज ने, जो मिस्टर चार्ल्स बेबेज थे जिन्होंने कंप्यूटर का जनक भी कहा जाता है, उन्होंने ही सबसे पहला जो बनाया था वो डिफरेंस इंजन बनाया था। एक अंग्रेजी गणितज्ञ आविष्कारक थे, उन्होंने काउस कैचर का आविष्कार किया था, ब्रिटिश डाक सिस्टम के में सुधार किया और वे रिसर्च ऑपरेशन और साइंस के क्षेत्र में अग्रणी थे। हालांकि डिफरेंस इंजन एक सरल कैलकुलेटिंग डिवाइस थी। उसके बाद में फिर आई थी आपका एनालिटिकल इंजन। ये जो था 1833 में फंडिंग के समय तक, यानी कि 1833 में फंडिंग के समय तक ये बनाई गई थी। उन्होंने कुछ ज़्यादा क्रांतिकारी कल्पना की थी अगले बनाने की, लेकिन बस इसी को बनाया था। एक जनरल पर्पस कंप्यूटर मशीन जिसे एनालिटिकल इंजन कहा गया, यानी कि जनरल पर्पस सामान्य काम के लिए इसका उपयोग किया गया था, एनालिटिकल इंजन बनाया गया था। इसके माध्यम से इन्हीं दोनों को जब कैलकुलेशन के लिए उपयोग किया गया तो इसमें जो था हर तरह की गणनाएँ कर सकते थे आप, जैसे कि पूरी तरह से प्रोग्रामिंग कंट्रोल था, ऑटोमेटिकल था और मैकेनिकल डिजिटल कंप्यूटर था, यानी कि ये डिजिटल कंप्यूटर भी था पूरी तरीके से। यह सब इसमें सबसे पहले संभव ना होने वाली, देखो यहाँ पे ये चीज़ नोट करने वाली है, या इसमें सब पहले संभव ना होने वाली किसी भी कैलकुलेटिंग को सेट करने में सक्षम था, यानी कि जितने भी पिछले डिवाइसेस थे उनमें जो गणनाएं नहीं हो सकती थी वो गणनाएं इस एनालिटिकल इंजन में की जाती थी, इसीलिए इसको कंप्यूटर में पूरा डिटेल्स बन गया। तो इसी से आपको कंप्यूटर का जनक कहा गया था चार्ल्स बेबेज जी को। फिर सबसे पहला कंप्यूटर जो आया था वो तो आया था एनिएक। एनिएक जो था वो सबसे पहला कंप्यूटर बना था, जो कि बना था 15 फरवरी 1946 को बनकर तैयार हो गया था। और इसका जो काम था, पूरा नाम था वो electronic numerical integrator and computer, ये पूरा नाम था इसका एनिएक का।
और इसको बनाने वाले थे, इसको बनाया था जॉन मोचली ने और जे प्रेस्पर एकार्ट ने। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है तो आप लोग इसको भी ध्यान रखिएगा। जे प्रेस्पर एकार्ट और जॉन मोचली ने इसको बनाया था 15 फरवरी 1946 को। फिर आता है एनिएक। एनिएक जो था वो मतलब फुल फोटो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि एनिएक जो था कब बनाया गया था। और इसमें मतलब देख सकते हैं एनिएक में 17,468 वैक्यूम ट्यूब शामिल किए गए थे, यानी कि सबसे पहली पीढ़ी जो पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया गया था। तो वैक्यूम ट्यूब इसमें 17,468 वैक्यूम ट्यूब शामिल हैं। साथ ही 70,000 रेस्टेटर्स यानी कि रेस्टर्स जो लगाए गए थे वो 70,000 लगाए गए थे और 10,000 आपके कैपेसिटर्स लगाए गए थे, 1,500 रिले यूज की गई थी और 6,000 मैनुअल स्विच थे। यानी कि इतनी सारी चीज़ों को मिला करके बनाया गया था। और यह सब 5 मिलियन सोल्डरेड जॉइंट के साथ था, यानी कि 5 मिलियन सोल्डर यानी कि आयरन जो सोल्डर किया जाता है रांगा से और चुकैया से, उसके माध्यम से, यानी कि सोल्डर जो सोल्डर आयरन होता है उसके माध्यम से सोल्डरिंग करके, तो यहाँ पे 5 मिलियन सोल्डर्स जॉइंट के साथ में इसको बनाया गया था, जिसमें 1800 स्क्वायर फीट 167 स्क्वायर मीटर का फ्लोर स्पेस लिया गया था। इसका वजन था 30 टन का और इसको चलाने में 160 किलोवाट पावर की ज़रूरत होती थी। यानी कि पहला कंप्यूटर इतना बड़ा था कि इसको चलाने में 160 किलोवाट बिजली जो है ख़त्म हो जाती थी। अगला गया यहाँ पे कंप्यूटर की पीढ़ियाँ, तो जनरेशन ऑफ कंप्यूटर आप यहाँ पे देख सकते हैं। फर्स्ट जनरेशन जो था 1946 से 1954 तक चला था। फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था और यहाँ पे vacuum tube developed by John Ambrose Fleming के द्वारा और लेडी फॉरेस्ट के द्वारा 1904 में इसको डेवलप किया गया था। स्टोरेज डिवाइस के लिए मैग्नेटिक ड्रम और मैग्नेटिक कोर का उपयोग किया गया था। The input the computer was through punch card and paper tape, यानी कि जो कंप्यूटर में इनपुट दिया जाता था वो पंच कार्ड और पेपर टेप के माध्यम से दिया जाता था। और ये सारे जो थे कंप्यूटर के नाम थे जो पहली पीढ़ी में बनाए गए थे। एनिएक है और इडवैक है और यूनिवैक 1 है, यूनिवैक 2 है, IBM 701, IBM 650 और ये थे आपके वैक्यूम ट्यूब। आप नीचे देख सकते हैं ये सारे वैक्यूम ट्यूब हैं। सेकंड जनरेशन आई जो कि सेकंड जनरेशन 1956 से 1963 तक चली थी। Transistor replace the vacuum tube, यानी कि ट्रांजिस्टर की जगह पे वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किया गया था, यानी कि वैक्यूम ट्यूब के स्थान पे ट्रांजिस्टर का उपयोग किया गया था। सॉरी, विलियम साकले ने इसका आविष्कार किया था। विलियम साकले ने ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया 1947 में। इसमें भी प्राइमरी मेमोरी वही पुराना था, यानी कि मैग्नेटिक कोर और मैग्नेटिक टैप का उपयोग किया गया था। सेम टू सेम था फर्स्ट जनरेशन की तरह, इसमें भी पंच कार्ड और पेपर टेप का उपयोग किया जाता था। और यहाँ पे जो डिस्प्ले आउटपुट था, मतलब वो डिस्प्ले होता था प्रिंट आउट के माध्यम से। अगला था यूज हाई लेवल लैंग्वेजेस। इसमें जो था आपको फोर्टान, एल्गोल और कोबोल, ये सारी लैंग्वेजेस जो थी वो आ गई थी सेकंड जनरेशन में। और सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स के नाम इस प्रकार हैं, देख सकते हैं आप। नीचे जो है आपको फ़ोटो दिखाया गया है, ये ट्रांजिस्टर का फ़ोटो है, यानी कि ट्रांजिस्टर जो इसमें लगाया गया था सेकंड जनरेशन में। अगला देख सकते हैं थर्ड जनरेशन है जो 1964 से 1971 तक चली थी और इसमें जो था आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट का उपयोग किया गया था, यानी कि आईसी की खोज जो थी वो थर्ड जनरेशन में ही की गई थी और इसकी जगह पे जो है ट्रांजिस्टर को हटाकर आईसी का रिप्लेस किया गया था। आईसी जो खोजी थी वो किसने, जैक किल्बी द्वारा 1959 में अपने इन्होंने ये जैक किल्बी द्वारा इसको खोजी गई थी। प्राइमरी मेमोरी के लिए मैग्नेटिक कोर और सेकेंडरी मेमोरी के लिए मैग्नेटिक डिस्क, यहाँ पे मैग्नेटिक डिस्क की भी खोज हो गई थी। और the input to the computer was through keyboard and mouse, यानी कि जो कीबोर्ड और माउस था उसकी खोज हुई थी थर्ड जनरेशन में। थर्ड जनरेशन में कीबोर्ड और माउस की खोज हुई और प्लस मॉनिटर की भी खोज थर्ड जनरेशन में हो चुकी थी। High level language Fortran, ALGOL, COBOL, ये सारी चीज़ें, ये जो दूसरी पीढ़ी वाली जो लैंग्वेजेस थी वो तीसरी पीढ़ी में भी चल रही थी वैसे जो थी। और यहाँ पे IBM जो था 360 सीरीज, हनीवेल 6000 सीरीज, ये सारे सीरीज वाले जो कंप्यूटर थे वो आपके थर्ड जनरेशन में ही विकसित किए गए थे। आईसी की आप यहाँ फोटो देख सकते हैं, नीचे आईसी इस तरह से बनाई गई थी जो आईसी थी। अगला यहाँ देख सकते हैं फोर्थ जनरेशन। फोर्थ जनरेशन 1971 से 1980 तक चली थी। यूज लार्ज स्केल इंटीग्रेशन यानी कि LSI जो आपकी आईसी थी उसी को थोड़ा सा और विकसित किया गया था। The VLSI मतलब वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, ये दो चीज़ों को जो है फोर्थ जनरेशन में डेवलप किया गया था, यानी कि उसी जो आईसी थी उसी टेक्नोलॉजी थोड़ा और विकसित की गई थी। और इसमें MS DOS और MS Windows developed during this time, यानी कि फोर्थ जनरेशन में आपके डॉस और विंडोज़ की जो है डेवलप किए जा रहे थे। All the high level languages like C, C++, database, यानी कि आपका जो सी लैंग्वेज था, C++ और डाटाबेस थी, ये सारी जो लैंग्वेजेस हैं वो आपका फोर्थ जनरेशन में ही आई थी। और इसमें है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस टेक्नोलॉजी जो कि आज भी बहुत पॉपुलर है, इसके माध्यम से वो विकसित हो गई थी फोर्थ जनरेशन में। और फोर्थ जनरेशन में कुछ कंप्यूटर्स के नाम हैं जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आगे यहाँ पे फिफ्थ जनरेशन, फिफ्थ जनरेशन जो था use the large scale integration VLSI यानी कि ULSI। VLSI के बाद में आपको यहाँ पे ULSI जो थी फिफ्थ जनरेशन में आई, जो कि 1980 से कंटिन्यूड लगातार चल रही है। और इसमें AI यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी आविष्कार हुआ था, किया गया, जिसको हम रोबोट कहते हैं। आज के युग में रोबोटिक मशीनें जो चल गई हैं उसको AI artificial intelligence कहा जाता है। 64 bit microprocessor has been developed during this period. इस पीरियड में जो है आपका 64 बिट माइक्रो प्रोसेसर और all high level languages in natural languages processing. Natural language वो होती हैं जैसे कि आप देखते हैं जो गूगल का जो आता है, जैसे एप्पल में श्री होता है, गूगल में जो और टॉक बैक सिस्टम होता है, यानी कि आप उसमें कुछ आप पूछते हैं तो वो आपको जवाब देता है। तो उसके माध्यम से भी यहाँ पे नेचुरल लैंग्वेज कहलाती है वो उसकी खोज यहाँ पे आपकी फिफ्थ जनरेशन में हो चुकी है। एडवांस पैरेलल प्रोसेसिंग, यानी कि जो पैरेलल प्रोसेसिंग है आपका, जैसे कि USB है, OTG है, ये सारी चीज़ें होती हैं। आपका C type है, C type USB है, ये सारी चीज़ें हों जो फिफ्थ जनरेशन में डेवलप की जा रही हैं। तो यहाँ पे आप इसकी पीढ़ी के कंप्यूटर देख सकते हैं, डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, नोटबुक है, अल्ट्रा बुक है, क्रोम बुक है, ये सारे कंप्यूटर जो हैं वो फिफ्थ जनरेशन में आए हैं। तो इस तरीके से आपका ये सिस्टम ख़त्म हुआ है। आगे चलते देख सकते हैं और classification of computer, यानी कि आपकी हिस्ट्री ख़त्म हो गई है और यहाँ पे जनरेशन भी आपका ख़त्म हो गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लासिफिकेशन यानी कंप्यूटरों का वर्गीकरण। जैसे कंप्यूटर होते हैं अनुप्रयोग के आधार पे कुछ कंप्यूटर बांटे गए हैं, कुछ साइज के आधार पे, कुछ पर्पज़ के आधार पे कंप्यूटरों को बांटा गया है। तो कैसे यहाँ पे देख सकते हैं classification of computer है। अनुप्रयोग के आधार पर एप्लीकेशन लिखा है, एप्लीकेशन के आधार पे मतलब दूसरा अनुप्रयोग का मतलब होता है एप्लीकेशन। आकार के आधार पे यानी कि साइज के आधार पे, और यहाँ पे उद्देश्य के आधार पे। तो यहाँ देख सकते हैं एनालॉग कंप्यूटर है और यहाँ पे डिजिटल कंप्यूटर है और हाइब्रिड कंप्यूटर है। ये आपके एप्लीकेशन के आधार पे आते हैं। और आगे देख सकते हैं आकार के आधार पे तो माइक्रो कंप्यूटर है, मिनी कंप्यूटर है, मेन फ्रेम कंप्यूटर है और सुपर कंप्यूटर है, यानी कि ये आकार के आधार पे सारे कंप्यूटर हो गए। और यहाँ पे दूसरा है उद्देश्य के आधार पे, यानी जनरल पर्पज़ और स्पेशल पर्पज़। आगे देखते हैं तो यहाँ देख सकते हैं अनुप्रयोग के आधार पे तो एनालॉग कंप्यूटर जो थे, जैसे कि एनालॉग जो है ऐसी चीज़ जैसे कि भौतिक गणन मात्राओं को जो है नापने के लिए एनालॉग कंप्यूटर यूज किया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो नापने के लिए आप इलेक्ट्रॉनिक आता है, जो गैजेट्स आते हैं कुछ नाप तौलने के लिए जो आते हैं मशीनें, उन्हीं को यहाँ पे जैसे कि आपको देखो प्रेशर दाब नापना है, तापमान टेम्परेचर नापना है, या किसी चीज़ की लंबाई नापनी है, या फिर किसी चीज़ की ऊंचाई नापनी, इस तरह की चीज़ों को नापने के लिए जो बनाए जाते हैं कंप्यूटर, उसको एनालॉग कंप्यूटर कहा जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे थर्मामीटर है, स्पीडोमीटर है, ये सारे क्या हैं आपके एनालॉग कंप्यूटर के उदाहरण हैं। अगला यहाँ पे होता है डिजिटल कंप्यूटर। डिजिटल कंप्यूटर आप देख सकते हैं जैसे कि डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, मोबाइल है, ये सारे क्या हैं डिजिटल, यानी कि इसमें हम डिजिटल नंबर को हम देते हैं, नंबर बाइनरी डिजिट के आधार पे हमको ये आंसर देते हैं, तो इसको हम डिजिटल कंप्यूटर कहलाते हैं। फिर अगला हाइब्रिड कंप्यूटर। हाइब्रिड कंप्यूटर जो होते हैं वो एनालॉग और डिजिटल दोनों का मिश्रण होते हैं और इन्हीं को जो है दोनों मिला करके, यानी कि इसमें आपका एनालॉग के भी गुण होते हैं और डिजिटल के भी गुण होते हैं, इन्हों को हाइब्रिड कंप्यूटर कहा जाता है। जैसे कि ECG machine है, डायलिसिस मशीन है, ये सारी चीज़ें जो होती हैं आपका हॉस्पिटल वगैरह में उपयोग की जाती हैं। तो इस तरह के कंप्यूटर जो होते हैं हॉस्पिटल में एक्सरे मशीन कह सकते हैं, इस तरह की चीज़ें आपको वहीं पर मिलेंगी। अगला है आकार के आधार पे, तो सबसे पहला है माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर छोटे और स्मॉल, कम लागत, लो कास्ट वाले होते हैं, यानी कि जो स्मॉल होते हैं तो उसकी कास्ट भी कम होगी।
वो सिंगल यूजर होते हैं, यानी कि इसको सिर्फ एक व्यक्ति यूज कर सकता है, जैसे कि पीसी हो गया, लैपटॉप हो गया, नोटबुक हो गया, कंप्यूटर हो गया, स्मार्टफोन हो गया, पामटॉप हो गया। ये सारे क्या होते हैं, माइक्रो कंप्यूटर के अंतर्गत आते हैं। मिनी कंप्यूटर होते हैं। मिनी कंप्यूटर वो कंप्यूटर होते हैं जिसमें मल्टी यूजर होते हैं, यह आकार में माइक्रो से बड़े होते हैं, यानी कि माइक्रो कंप्यूटर थोड़ा सा बड़े होते हैं और ये मल्टी यूजर होते हैं, यानी कि एक साथ इसमें 250 यूजर काम कर सकते हैं, 250 यूजर एक साथ इसमें काम कर सकते हैं मिनी कंप्यूटर में। अगला होता है main frame computer. Main frame computer आकार में काफ़ी बड़े होते हैं और काफ़ी महंगा होता है। इसमें एक साथ सैकड़ों या हज़ारों यूजर तक काम कर सकते हैं। इसका प्रयोग बड़ी बड़ी कंपनियों में सर्वर कंप्यूटर के रूप में किया जाता है, यानी कहीं पे सर्वर बनाना है, एक साथ में बहुत सारे लोगों को काम करना है, तो यहाँ पे मेन फ्रेम कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। अगला यहाँ पे सुपर कंप्यूटर है। सुपर कंप्यूटर जो होता है वो बहुत बड़ा कंप्यूटर होता है, यानी कि सुपर कंप्यूटर वर्तमान में उपलब्ध सबसे तेज़ कंप्यूटरों में से एक है। सुपर कंप्यूटर बहुत महंगा होता है। इसमें विशेष अनुप्रयोगों के लिए नियोजित किया जाता है, उदाहरण के लिए जैसे मौसम का पूर्वानुमान करना, वैज्ञानिक सिमुलेशन, एनिमेशन, ग्राफिक्स, परमाणु ऊर्जा अनुसंधान, इलेक्ट्रॉनिक डिजाइन, भूवैज्ञानिक डेटा विश्लेषण आदि के लिए इसका उपयोग किया जाता है। विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर जो था क्रे रिसर्च कंपनी द्वारा 1976 में विकसित किया गया था, जिसको क्रे 1 नाम था, उसका नाम था क्रे 1, यानी कि 1976 में सबसे पहला जो था सुपर कंप्यूटर विकसित किया गया था। और यहाँ पे देख सकते हैं भारत में निर्मित कुछ कंप्यूटर्स के नाम ऐसे परम 8000 है, परम 10,000 है, आदित्य है, अनुपम है और परम युवा है। ये सारे क्या हैं, भारतीय कंप्यूटर्स हैं, जिसको भारतीय सुपर कंप्यूटर्स हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पे कुछ इमेजेस दी गई हैं सुपर कंप्यूटर की। सुपर कंप्यूटर इस तरह से होता है। उद्देश्य के आधार पे देख सकते हैं यहाँ पे सामान्य उद्देश्य कंप्यूटर, जनरल पर्पस कंप्यूटर है। तो यहाँ पे इन कंप्यूटर्स में अनेक प्रकार के कार्य करने की क्षमता होती है, जैसे कि वर्ड प्रोसेसिंग है, डॉक्यूमेंट को छापना, डाटाबेस बनाना। ये सारे क्या होते हैं, अपना अपना जो काम होता है अलग अलग काम के लिए बनाए जाते हैं। कुछ चीज़ों के लिए विशिष्ट कंप्यूटर, ये तो जनरल पर्पज़ हो गया कि आप सामान्य काम के लिए इसको यूज करते हो। फिर होता है विशिष्ट का उद्देश्य कंप्यूटर, स्पेशल पर्पज़ के लिए जो बनाए जाते हैं, जैसे कि ATM machine हो गया, डिजिटल थर्मामीटर हो गया, कैलकुलेटर हो गया। ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, सामान्य कामों के लिए, यानी कि स्पेशल काम के लिए, जैसे मौसम विज्ञान है, उपग्रह संचालन में, चिकित्सा के क्षेत्र में, यातायात नियंत्रण में, इंजीनियरिंग क्षेत्र में। तो ये सारे जो कंप्यूटर अलग अलग सिस्टम के अलग अलग तरीके के बनाए जाते हैं, उसी को स्पेशल पर्पज़ कंप्यूटर कहा जाता है। इस तरीके से आपका ये पूरा तरीका सा वीडियो हमारा समाप्त होता है। वीडियो पसंद आया हो दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम। धन्यवाद दोस्तों।